भाजपा का जो election department है ना, election department ED पूरी सरकार ही चल रही है ED और CD पे या तो ED भेजते हैं या CD भेजते हैं तो जिसका ED और CD नहीं है वो सच्चा है जिसका ED और CD है वो जुट है वो जुट के साथ यागर के खड़ा है और मैं ये सवाल आप से पुझता हूं इसका जवाब आपको अपने आप मिल जाएगा क्योंकि मैं महसूस करता हूँ और मैं रिनी हूँ मैं रिनी हूँ महात्मा गांधी का मैं रिनी हूँ पंडी जवाहलार रहनू का मैं रिनी हूँ डक्टर बाबा साहब भीमरा अंबेदकर का मैं रिनी हूँ सरदार बल्लबहाई पटेल का, सुबाथ चंदरबोस का, सरोजनी नाइडू का, मैं रिनी हूँ उनका, कि वो अंग्रेजों से लड़कर के हमको आज़ादी दिलाए, मैं रिनी हूँ लाल बहादूर सास्त्री का, मैं रिनी हूँ इंडरा गांधी का, करती है वो आप तमाम लोगों के सामने माई के ले करके इन तमाम नेताओं के सामने पर सोशल मीडिया का मीडिया का सहारा ले करके जूट परोसा जा रहा है और सत को जुटलाने की कुशिच की जा रही है, इस बात को हमको समझना परेगा, ये इतिहास नहीं बना सकते हैं, आपको मालूम है, देश के जो पंत परधान हैं, जिनको हिंदी में हम लोग परधान मंतरी कहते हैं, वो इतिहास में फेल हो गये थे, मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, मैं जूट नहीं देती है इतिहास भी उसको भुला देता है इसी लिए ये इतिहास जब बना नहीं सकते हैं तो इतिहास को मिटाने की कोशिश कर रहे हैं जो अपना मका बना नहीं सकते दूसरे की मका पर अपना नाम लिख करके कहते हैं कि हमने इतिहास बनाया है अरे सहाब आपने तो इंसान क को इंसान नहीं बनाया है आप इतिहास क्या बनाएंगे जूट के सहारे एक इमानत खरी करनी के कोशिश कर रहे हैं जूट का सहारा ले करके इतिहास को पलटने की कोशिश कर रहे हैं क्यों कि इनका इतिहास खराब है क्योंकि इनका इतिहास इस देश के साथ गदारी करने का इ तिहास है मैं जितने संतों का नाम ले रहा हूं जितने बीरों का नाम ले रहा हूं जितनी भी रांगनाओं का नाम ले रहा हूं बताइए एक का भी संबंध भारतिया जंता पार्टी से है है क्या लेकिन हमको गर्व है कि हम जितने भी लोगों का नाम ले रहे हैं पार्टी ने इस देश को आजादी दिलाई है उस पार्टी के आप सरस हैं जिसने इस देश में बराबरी के सिध्यांत को लागू किया है बोलिए इस देश में महिलाओं ने कोई आंदोलन किया था क्या समान वोट के अधिकार का कोई आंदोलन नहीं किया था ना समान वोट का उड़ते हैं उनका भी वोट एक और जो साइकल पे चलता भी उसका भी वोट एक है कि नहीं है अगर वोट का अधिकार नहीं होता तो आपको लगता है कि पांच साल में चुनाव के बाद हेलिकॉप्टर ले करके कोलापूर सीटी की गलियों में नेताजी हाट जोरगर के आप तो जो अधिकार हमको मिला है वो अधिकार हमसे चीना क्यों जा रहा है चीना इसलिए जा रहा है कि पहचान के नाम पर जात और धर्म के नाम पर यह आज की तारीक में हमको जो अधिकार दिये गए हैं उसको एक एक करके चीन रहे हैं कैसे चीन रहे हैं मैं कुछ उदाहरण और एक दूसरे के खिलाफ गंदी और गाली भरी भाशाओं का इस्तेमाल करते हैं। मैं आप सबसे एक सबाद पूछना चाहता हूं, खास करके अपने नौजवान दोस्तों से। उसमें एक भी मंतरी का बच्चा रहता है। एक भी प्रधान मंतरी का बच्चा नहीं ना, पता है वो कहां रहता है, वो आक्सफोर्ड में रहता है, वो केम्ब्रीज में रहता है, वो लंडन में रहता है, वो नियॉर्क में रहता है, लेकिन हमारे जो कामगार के बच्चे हैं, जो सेतकरियों के बच्चे हैं, जो साधार को भेजने के लिए पढ़ने के लिए बाहर क्यों भेज रहे हो उसको बोलवा करके हमारे साथ धरम बचाए आए हमारे साथ रेली निकाले जाकी निकाले चलाकी चलाकी कर रहे हो मोबाइल हमारा रिचार्ज हमारा टीवी हमारा रिचार्ज हमारा कहानी अपना कर रहे हो इस ब पेटी गोवा में रेस्टोरेंट खोलेगी नहीं हम लोग मोटर साइकिल ले करके अपना तेल भरवा करके जै सिरीडाम अरे राम जी जिन्दावाद हैं जै जै सिरीडाम का कल भी था आज भी है आगे भी रहेगा यह नयाब फैसन के इसे शुरू हुआ है यह खेला क्या है इ स्मृति से मिटाने की कोशिश की जा रही है यह आज आती हमको कैसे मिली इस देश का निर्मान कैसे हुआ संभिधान कैसे बना हम और आप प्रजा से नागरिक कैसे बने हम नागरिक हैं आज आज हमको यह बात समझनी परेगी कि रानी के पेट से राजा नहीं पैदा होता है ये है नागरिक्ता ये है जम्हूरियत ये है लोकतंत्र कि रानी के बेट पेट से राजा नहीं पैदा होगा राहूल गांधी जी को भी अमेठी में जाकर के चुनाव लड़ना परेगा बोलिए लड़ना परेगा न ये लोकतंत्र है एक बात बताईए इंद्रा जी चुनाव नहीं लड़ी थी लड़ी थी ना राजीब जी चुनाव नहीं लड़े थे लड़े थे ना राहूल जी चुनाव लड़ रहे है ना राहूल जी चुनाव जीत करके पारलियामेंट में है ना और प्रियंका जी चुनाव नहीं लड़ को उसको आप यूहीं सच्मत मान लीजिए आप अपने मन में विचार कीजिए कि अगर भाजपा कहती है कि राहुल गांधी जी का सांसद बनना पडिवारबाद है तो अमित साह का जो बेटा है देखें उसका मूँ एविचा मूँ देखें है जैसा का उसका बीचिए का सिक्रेटरी बनना पडिवारबाद है कि नहीं और जोतीराज में मंत्री थे उनके पिताजी भी मंत्री थे माधाराव सिंधिया तो जब तक वो कोंग्रेस में थे तब तक पडिवारबाद था अजी हुई मोधी जी के आएंगे ये हमको कि हमारी पार्टी में परिवारबाद है जुहीं आप RSS में सामिल हो जाएगा तो वो संग परिवारबाद हो जाता है अगर परिवारबाद गलत है तो संग परिवारबाद भी गलत है ऐसा नहीं होगा कि हमारे लिए परिवारबाद गलत है और आपके लिए परिवारवाद सही हो जाएगा मैं ये एक्जामपल हमेशा लोगों को देता हूँ कि सोनिया जी का कॉंग्रेस में होना और राजीव जी का कॉंग्रेस में होना परिवारवाद है तो मेनका गांधी जी का और वरुन गांधी जी का भाजपा में होना परिवारवाद केसे नही लिए बताइए बोलिए बेवकू बना रहे हो तुम्हारा खेल हम समझते हैं और इसका खेल जानते हूं किक्यों कि हम हमारे जैसे लोग राजनीती को कभी अपना कैरियर नहीं समझते हैं हमने और यह में पब्लिक ली बोल रहा हूंगा आपके सामने ये जो आप तमाम लोग यहां बैठे हुए हैं न हमने आपका नमक खाया है आप जो टेक्स देते हैं उस टेक्स के पैसे से हमने दिनराथ पढ़ाई करके PhD की है हमारा बाप अमित साथ हो रही था कि हम भी CCI के सेक्रेटरी बन जाएंगे तो जब हमने आपका नमक खाया है तो हम जानते हैं इस देश की हकीकत क्या है इस देश की हकीकत यह है कि महात्मा गांधी बिदेश में पढ़ाई किये बैरिष्ट्री की पढ़ाई किये थे बैरिष्ट्री की पढ़ाई करके वह भारत आये और मोहंदास करमचंद गए बिहार और बिहार में किसान के आंदोलन में सामिल हुए चंपारण में और बिहार के किसानों ने करम चंद को महात्मा गांधी बना करके भेज दिया और वो गांधी सूट खोल दिये देश के लिए वो भी गुजराद से थे एक गुजरात के गांधी सूट खोल दिये देश के लिए एक गुजरात के मोधी दसला का सूट पहन लिए दोस्त के लिए यही हकीकत है न और कहते हैं कि एक गरीब परधान मंतरी बन गया है तो आपको अच्छा नहीं लग रहा है ने ने बहुत अच्छा लग रहा है बस हम यह चाहते हैं कि जैसे आप गरीब है न वैसा ही गरीब इस देश का हर कोई बन जाए हर कोई वैसा ही गरीब बन जाए कि चढ़ने के लिए उसके पास सारहे आठ हजार करोर का हवाई जहाज हो पंद्रह करोर का कार हो दस लाख का सूट हो पांच लाख का चस्मा हो धाई लाख का कलम हो हम चाहते हैं कि इसी गरीबी पूरे देश को मिल जाए चोड़ी इसको चोड़ी कहते हैं इसको बैमानी भी कहते हैं इसको कहते हैं आँख में जूट जोकना और ये हमारे आँख में जूट जोग रहे हैं हमको यह बात समझनी परेगी कि आज हमारे मुलक में हमारी सबसे बरी समस्या क्या है हम किन समस्याओं से जूज रहे हैं और किस तरीके से हमारा ध्यान भटकाया जाता है आज कल तो तांगा नहीं चलता है आपको तंगा चलना बंद हो गया है, लेकिन पुराना हिंदी सिनमा देखेगा ना, तो उसमें अभी भी तंगा है, सोले फिल्म जाके देख लीजिएगा, बसंती का एक तंगा है, धन्नो, तो धन्नो के आँख पे एक चस्मा होता है, ताकि धन्नो इधर उधर ना देखे, ध हम खुन पसीने की कमाई, राश्तिय बैंकों में जमा करते हैं, किसान अगर ट्रेक्टर का लोन ना चुकता करे, तो किसान का ऊपर ट्रेक्टर चढ़ा देते हैं, लेकिन बारह लाग करोड, कितना था बंटी भाई, बारह लाग करोड, अपने दोस्तों का करजा माफ कर दे कहते हैं कि इस देश में सिख्षा देने के लिए पैसा नहीं है लगातार एजूकेशन के बजट को कम किया जाता है लेकिन आपको मालूम है नेता जी सब रहने के लिए और अभी बंटी भाई और प्यंट पार्टिल भाई आपस में बात कर रहे थे कि जो बहिया हिंदी बोले हाई रे चोड़ी अस्पताल बनाने के लिए पैसा नहीं है रोड अगर बनाता है तो रोड बनने से पहले ही गड़करी जी टेक्स लेना शुरू कर देते हैं टोल टेक्स लेते हैं नहीं लेते हैं रोड हमने अच्छा इसको एक खेल समझ लीजिए कार जब आप खड़ी द तौड by ख़ड़ते हैं तो रोड टेक्स ललटाहन यहीं लेता है तो एक बासब कार खड़ी देंगे कि तब टेक्स लेगा और फिर जितनी बार कार लेगर के रोड पर जाएंगे टोल टेक्स लेगा इसा ही है कि ब kids kids video डड़िये मत एक क्यमरा उधर घुमा दीजिए है बली यह सही है कि गलत है गलत है न यह कैसा विकास है कि हमारा जो है न सरीड से सिरिंज लगा करके खून खिचते रहता है रोज हर तरह का टेक्स हमारे उपर लागू है नौजवान दोस्त यहां बैठे हुए आपकी जानकारी के लिए बता दूँ जो यूथ होस्टल है वरकिंग विमें होस्टल है उस पे भी 12% का जीस्टी लगा दिया गया है एक सिक्षा पे टेक्स सरक पे टेक्स अस्पताल पे टेक्स दवाईयों पे टेक्स हमसे हर चीज पे टेक्स ले रहे हैं और बदलेे में क्या कहते हैं आत्म निरभड बनिये कितना सुंदर सब्द है आत्म निरभर बनिये तो तो एक बात हमको बता दीजिए, सोच के बता दीजिए, जरूरी नहीं है कि हमारी बात मान लीजिए, लेकि सोचिए जरूर, आजाद भारत के आजाद मागरिक हैं आप, आपका हग है कि आप सोचें, और उसमें भी आप महराश्र के हैं, आप आज सोचेंगे, भारत उसको कल स सोचेगा इसलिए आपको जरूर सोचना चाहिए कि अगर सरकारी रोड नहीं होना चाहिए सरकारी अस्पताल नहीं होना चाहिए सरकारी स्कूल नहीं होना चाहिए सब आत्म निर्वर होना चाहिए तो सरकारी पर्धानवंत्री भी नहीं होना चाहिए बोलिए क्या आमदार सहाब बोलिए कि आपको पेंसन मिलेगा आई ये जो यहां काउंस्टेवल ख़रा है क्या जी पेंसन मिलता है तो बोलिए ने इनको नहीं मिलता है बोलिए इसको देखिये और इसको समझिये और मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहता हूँ अजीद दारा ने ऐसा प्रणान मंतरी ने कहा एलेक्शन डिपार्टमेंट सक्रिया हो गया इडी अब कोई घोटाला नहीं हुआ है भाजपा के वासिंग मसीन में सब साफ हो गया है अब अब दाग अच्छे हैं क्योंकि दाग भाजपाई है इस खेल को आप समझे कि कुछ भी सरकारी नहीं होगा तो सरकारी संसद किसलिए होगा 20,000 करोड का सरकारी परण मंतरी किसलिए होगा इस देश के नागरिकों को यह समझना परेगा कि इस देश में कितनी बड़ी लूट चल रही है अमबानी का एक दिन का जो इंकम है एक दिन का बोल रहे है एक दिन का उसमें एक दिन के इंकम में 75,000,000 कितना? 75,000,000 मंड़ेगा के मजदूरों को बेतन दिया जा सकता है यह खेल हम नहीं समझेंगे देश की आजादी को 75 साल हो गए है 77,000,000 दिवस मनाया जा रहा है ऐसा कैसे हो गया भाई? कि 2-4 लोग बहुत अमीड हो गए और बाकी जो जनता थी वो हर चीज के लिए तरसने लगी है पहले क्या बोले थे? पहले बोले थे कि जब प्राइवटाइजेशन होगा तो कॉम्पिटीशन होगा जैसरे डाम होता है वो आजकल गृमंत्री है गृमंत्री का काम है देश की कानून वेवस्था को सुरक्षित रखना मनिपूर में कानून वेवस्था सुरक्षित है आप लोगों ने देखा अगी नहीं देखा पुलिस थानों पे हमले हुए हथियार लूट लिये गए, गोली लूट लिया गया, महिलाओं को निर्वस्ल करके घुमाया गया, क्यों? क्योंकि ग्रिह मंत्री जी अपनी ड्यूटी पे लगे हुए थे, प्रधान मंत्री 22 गंटा काम करते हैं, तब जाकर के देश की ये हालत पहुची है, कि इस देश में स तक सब को पक्का मकान मिल जाएगा, मिल गया की नहीं मिल गया, नहीं मिला, तो मतलब प्रधान मंत्री जूट बोल रहे हैं, क्या, या तो आप लोग जूट बोल रहे हैं, प्रधान मंत्री जूट बोल रहे हैं, कौन जूट बोल रहा है, प्रधान मंत्री जूट बोल रहा हुम देखे हैं जब आ रहे थे न ना को लापुर सीटी से मसाल के पीछे-पीछे तो कॉलापूर का जेल देखते हुए आए नहीं जगा है कितनीOOOO में तेरे देख़ लिया है देखेंगे तुमने जूट बोला कि हर साल दो करोड नौखरी पैदा की जाएगी तुमने जूट Jake कि सानों की यांद्वनी दुगणी की जाएगी तुमने जूट बोला कि 2022 Tag सब को पका मकान मिल जाएगा तुमने जूट बोला कि महंगाई को कम करेंगे तुमने जूट बोला कि महलाओं के उपर अत्याचार को कम करेंगे तुम इस देश की जंता से जूट बोल रहे हो और तुम्हारी ताकत है जूट बोलना तो याद रखना कि तुम अगर जूट के रास्ते पर चल सकते हो, फिर से इस देश को गुलाम बनाने की साजिस रच सकते हो, जिन अंग्रेजों की चापलूसी करते थे, आज उन्हीं दोस्तों के साथ खरा हो करके, अगर उस देश में तुम कमपनी राज लाना चाहते हो, तो तुम को बता देना चाहते हैं, कि हम भी म भाग लपेट के जूट बोलते हैं, दूसरी तरफ हम तमाम लोगों को यह है, डर और साहस की, पताइए, सहीदे आजम भगत सिंग, तैस साल की उम्र में, हस्ते हस्ते, फासी के फंदे पे जूल गया, जूल गया अगर नहीं जूल गया, बटुके स्वर्दत, सुखदेव, राजगुरू, चंदर सेखर आजाद, जूल गया अगर नहीं जूल गया, और आप जान लिजिए, जितने करांतिकारी थे, उनका केस अगर कोई लड़ता था, तो उस वकील का नाम पंडि जवाहला नहरू था, इस बात को याद रखिएगा, यह जूट बोलते हैं, यह लड़ाई को यह जाशुसी करने वाले डरपोक लोग हैं, दूसरी तरफ हम साहसी और बहुदरी लोगों को इकठा होना परेगा, तो दूसरी लड़ाई है, साहस और डरका, और तिसरी लड़ाई है, कि वो समाज को हमेशा बाटने का काम करते हैं, हमेशा, कभी जात के नाम पे बाटेंगे, कभी धरम के नाम पे बाटेंगे, जहां धरम होगा, वहां धरम का जगरा लगाएंगे, जहां धरम नहीं होगा, वहां जात का जगरा लगाएंगे, आप मनीपुर का उदाहरन देख लीजिए, वहां आपस में लोगों को लड़ा रहें और नहीं लड़ा कि सीखी है फूट डालो राज करो कि हमको यह बात समझनी पड़ेगी कि आज महारास्त्रा के लोगों के आत्म सम्मान का सवाल है कि कोई बाहर से आकर के संत तूका राम की धर्टी पे रहने वाले लोग समता भूमी पे साहु महराज की भूमी में जन्म लिये लोगों को यह बात समझनी पढ़ेगी कि कोई बाहर से आ करके महराश्ट के परिवार को आपस में भिभाजित कर रहा है महरास्ट के लोगों को लड़ा रहा है यह मामला सिवसेना, NCP और कॉंग्रेस का नहीं है यह मामला सच और जूट का है और महारास्ट्रा के लोगों को सच के साथ खरा रहना परेगा अगर कोई गलत है तो वो गलत है वो भाजपा में जाने से ठीक नहीं हो जाता है यह पहले क्या करते हैं यह पहले ED भेजते हैं इलेक्षन डिपार्ट्मेंट पहले जाता है नेता को डराता है अगर नेता डर गया तो तुरंत उसको भाजपा का खेश पहना करके उसके सारे अपराध को माफ करके जैसे मानली जीए पियन पाटिल सहाब और बंटी जी यहां बैठे हुए हैं इनके घर पे भी कोई आया था महमान इनको डराया था तो जुहीं ED जाती है तो यह चिल्लाना शुरू कर देते हैं चोड़ है चोड़ है चोड़ है डर करके जुहीं अगर यह भाजपा में गए साधू है साधू है साधू है संत है महात्मा है कमाल बात है भाई यह आपकी आंख के सामने हो रहा है इसलिए मैं आपको कह रहा हूं तीन चार राजभवत्मोत पूर्न है एक तो हम आप सब लोग हैं महारास्ट्रा के अगर यहां पे जैसाह के पपा का धरकन बढ़ा दिया है उपर नीचे चल रहा है उनका बलड प्रेसर कि क्या होगा अगर यहाँ पे इनका जूट का परदा फास हुआ तो यह नकली चानक का बेंड बजने वाला है इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि यह मामला महाविकास अगारी का नहीं है यह मामला महरास के आम लोगों के आत्म सम्मान का है कि आप किसी को चुन करके किसी पार्टी का परतिनिधी बना करके आप भेजते हैं अपना परतिनिधी तुक करने के लिए बिधान सभा या बिधान परिशाद या संसद में उधर से उसका election department आता है तीन चार बार छापा मारता है निता जी अगर डर गए तो भाजबाई हो लिए अगर नहीं डरे तो Congress में रहे तो आपको यह तै करना परेगा कि इसका मुकाबला किसको करना है इसका मुकाबला दल को करना है कि इसका मुकाबला देश को करना है इसका फैसला आपको लेना है और हमको लगता है कि यह बड़ी साजीस है यह बड़ी साजीस इसलिए है कि इस देश में विपक्ष को इसलिए खतम कर देना चाहते हैं ताकि देश के नाम पे जो इनके दोस्त की लूट है उस पे कोई सवाल ना खरा कर सके आप सब में से बहुत सारे लोग यहां जो बैठे हुए हैं मुझे मालूम है कि आपको वाट्सेप मेरे लिए भी मैसे जाया हो जाते हैं हमको क्या बोलते हैं टुकरे टुकरे गैंग जब यह बोलते हैं तो खुद यह नहीं सोचते हैं कि यह अपने ही ग्रीमंत्री को निकम्मा बोल रहे हैं बोल यह किसकी सरकार है देश में भाजपा की महराश में किसकी सरकार है भाजपा की क्या जी पुलीस वाले भ स्टाइट्मेंट से नहीं डरते हैं मेरा कुछ नहीं कर सकते हैं इसलिए ख़ड़ा हो करके पबलिक ली पूरी की पूरी भाजपा के जूठों की जमाच को चैलेंज करते हैं कि अगर हमने गलत किया है तो चौराहे पर खड़ा करके तुम मुझे गोली मार सकते हो लेकिन अग करता राजीव गांधी को याद करते हुए यह संकल्प लेता है कि इस देश में सदभावना को हम बचा करके रखेंगे तुम्हारी पूरी ताखत को परास्त करेंगे इस बात को याद रखना हैं मत दरा लोगे याद रखना जिस इंसान के पास विचार की ताकत होती है जिस बुरापे में भी जो है बाल का बहुत धियान रखते हैं और वहां गए और जाते ही जुट बोलना शुरू कर दिया यह क्यों बार बार पडिवार बात बोल करके कॉंग्रेस पे हमला करते हैं इसके क्या वज़ा है इसकी वज़ा ये है कि इनको मालूम है कि ये जिस व्यक् इनको अपना दुस्मन मानता ही नहीं है क्योंकि ये आदमी ही उस लेवल के नहीं है सच बात बता रहें आपको और दूसरा इन्होंने सब कुछ कर लिया खरीदने की कोशिस कर ली दराने की कोशिस कर ली सब कुछ करने के बाद ये इस नतीजे पर पहुंचे हैं भाई ये गांधी का पोता है मर जाएगा जुकेगा नहीं जिस पड़िवार ने इस देश की एकता और अकंड़ता के लिए दो दो पढ़ान मंतरी की जान गवाई हो उसको टुकरे टुकरे गैंग बोलते हो अरे जब बोलते हो न तो शरम से तुम्हारा जुवान कट जाना चाहिए अगर शरम होती न तो यह बोलने की हिम्मत नहीं करते नहरू के बारे में वाटसएप मेसेज पहलाते हो कि नहरू ने इस देश को बरबाद कर दिया अगर नहरू नहीं होते न एक इंसान को एक इंसान के वोट का आधिकार नहीं मिला होता न तो आपको लगता है मोधी जीस घर्व से कहते हैं कि मेरी मा बरतन मानजती थी तो बरतन माजने वाली का बेटा देश का परधानमंतरी बन पाता संभ़व था यह और कॉंगरेस 70 साल तक इस देश की जम्हूरियत को बचा करके नहीं रखती तो जैसा का बाप तरिपार होने के बाद देश का गरीमंतरी बन सकता है और सच की ताकत ये होती है कि आप उसको जितना दबाने की कोशिस कीजिएगा अपने आप उठकर के वो समने खड़ा हो जाता है और आप देखिए कि जब राहुल जी कन्या कुमारी से भारत जोरों का संकल्प ले करके चलना शुरू किये तो भाजपा के नेताओं की धरकन बढ़ने लगी और कहना सुरू करते हैं कि अरे भाई मढ़ गए ये आदमी तो पप्व नहीं है खुदी खुदी बोलना शुरू कर दिए क्यूं क्यूंकि उन्होंने हज्जारों करोड कर्च किया उस इनसान को बदनाम करने के लिए हज्जारों करोड कर्च किया उस और इस कडम हो पढ़ाते गए कार्मा बढ़ता गया लोग जुड़ते गए और आप तमाम जो कोलापुर के लोग है आप जानते हैं कि 700 किलो मिटर यहां से चल करके हिंगोली में आप लोग भारत जोरो यात्रा का साक्षात जो है दर्शन की यह हैं उसमें सामिल हुए हैं सच यह है कि कॉंग्रेस पार्टी का मतलब भारतिय रास्टिय कॉंग्रेस का मतलब है सत्थ भारतिय रास्टिय कॉंग्रेस का मतलब है साहस भारतिय रास्टिय कॉंग्रेस का मतलब है एकता यह जो तीन चीज है सत्थ साहस और एकता यह हमारी पहचान है जूट नफरत और इस सवाल पूछना चाहता हूं कि आप स्थ के साथ खरेंगैं कि स्थ की आवाद थोड़ी और बुलन्द होती है सप्थ के साथ करेंगनागर आप सथ खरेंगी अंग्र यह चानक है न कि पहचान दिक नहीं अरे वही, फादर आफ जैसा, वो आपने आपको जो है चानक की कहते हैं, वो चानक की जो है ना, सूटकेस लेकर के घूमते रह जाएंगे, मुझे पूरा भरोसा है कि महारास्त्रा के लोग इनके जूट को धूल चटाएंगे, इनको जरूर हराएंगे, इस बात का हमको भरोस है, और इस बार ये देखना ही नहीं है, इस बार ये नहीं देखना है, कि किसका फेटा कैसा है, किसका कुर्ता कैसा है, किसका जो है सिंबॉल कैसा है, सिर्फ एक बात देखना है, कि जो जूट बोल रहा है, जो आपको डड़ा रहा है, और जो नफरत फैला रहा है, वो सावन सीथाराम ईश्वर अलाह तेरो नाम सब को सनमत्य दे जैंगे और यह सब सब्सक्राव पूले का भाव है वही भाव है इस देश में नानक का भाव एक भीतर requires शॉख अबो है वह भाव है सब को साथ लेकर चलने का और सब को साथ लेकर चलेने की जो भाबना है कोलाप इक एक नागडिकों को इसके बारे में मालूम है कि साहजी महराज ने किसी एक जाती के लिए नहीं बलकि सभी जातीों के लिए छात्रावास का निर्मान कराया कि तो यह जो सब को साथ लेकर चलने का भाव है यह जो एकता का भाव है इस भाव को हमको बचाना है जो प्रेम का भाव है उसको हमको बचाना है जो सत्त के पर्ति हमारी निस्ठा है उसको हमको बचाना है और यह हमको इसलिए बचाना है कि जो पुर्खोंने मिट्टी हमारे हाथ में सौपा है जो पुर्खों ने जमूरियत और लोगतंत्र हमारे हाथ में सौपा है इसको हमको अपनी आने वाली पीड़ी के लिए सुरक्षित रखना है ताकि जब हम इस जमूरियत को बचाएं तो कल को जमूरियत को का इतिहास पढ़ने वाले यह लोग समझ सकें पढ हालीस में मिल गई लेकिन उस आजादी को बचाएं रखने का अंदोलन भी कॉंग्रेस पार्टी भारतियरास्टिये कॉंग्रेस के नेत्रित में चलाया गया इस आजादी को हमको बचाना है और जंता के जो मूल सवाल है उनकी कोशिस रहेगी कि वह इधर-उधर की बात करे कहले को अगर मुसल्मान जादा हो गए तो यहां संविधान समाप्त हो जाएगा और सरिया कानून लागो हो जाएगा ऐसा मैसेज वाटसेप पर आता है आता है यह डर क्यों फहला आ जाता है यह डर इसलिए फहला आ जाता है ताकि आप यह ना सोच सकें कि अमबानी की एक परिवार को दिया जा रहा है ताकि आप यह न सोच सकें कि परिवार बाद इधर गलत है और परिवार बार उधर सही हो जाता है अजीद दादा पवार जब महाविकास अघारी में थे तो 75,000 करोर का घोटाला करने का आरो परधान मंत्री ने लगाया जिवी भाजपा में जाक को हमको समझना परेगा वो हमको जाती और धर्म में उलजा करके हमारा वोट ले रहे हैं और जब उनको गदी मिल रहे हैं तो अपने बच्चे को पढ़ने के लिए बिलाच भेज रहे हैं और हमारे बच्चों को दंगाई बना रहे हैं यह सवाल हमारे सामने गंभीर है और इस गंभीरता को हमको समझना परेगा और जो सद्वाबना का संकल्प हमने राजीब जी को याद करते हुए खाई है उस संकल्प को उस कसम को हमको पूरा करना परेगा हम इंतजार नहीं करेंगे अगर कोई इंसान किसी वाटसेप ग्रूप में जूट बोल रहा हो उस जूट क हमको मुकाबला करना परेगा किसी चाई की दुकान पर कोई नफरत फैला रहा हो उस नफरत का हमको मुकाबला करना परेगा हमारे मुहले में कोई अगर जगरा लगाने की कोशिस कर रही हो उस जगरे के खिलाप हमको खरा होना परेगा किसी कमजोर के उपर कोई ताकत पर अ सची सधानजली दे पाएंगे जब उनके दोरा बनाएगे भारत का हम निर्मान कर सकें उनके दोरा जो भारत हमारे हाथ में सोपी गई है उसका हम रख्षा कर सकें और जो हमारी आने वाली पीड़ी है उसको बहतर भारत हम दे करके जा सकें और हमारी आने वाली पीड़ी कल को उन्हीं जगरों में नहीं उलजे जिन जगरों में हमारे पुर्खे उलजे रहे हैं हमको इस देश में दुबारा जात और धरम का जगरा नहीं होने देना है क्योंकि हमारे देश के संभिधान की प्रस्ताबना में यह लिखा हुआ है कि हम भारत के लोग है और हम भारत के शुक्रिया, इंकलाब जिंदाबाद, जै हिंद, जै महारास्त्रा!